हर्याना के मुख्यमंत्री नायब सिंग सैनी ने कहा कि हर्याना प्रदेश के हमारे सभी नवनियुक्त विदायक मंडियों का दौरा कर रहे हैं किसान को किसी प्रकार की समस्या या दिक्कत ना हो मैं स्वेम मंडियों का दौरा कर रहा हूँ अभी तक हमारी हर्याना की मंडियों में जो खरिदारी हुई है वो 5 लाख मिट्रिक टन है हम किसानों के हितों को देखते हैं कि उन्हें कोई दिक्कत या परिशानी ना हो चुनाव चल रहा था जिसमें हम व्यस्त थे और मौसम भी काफे दिनों से खराब चल रहा था हमने फसलों को MSP के दामों पर खरीदने की बात कही है अगर कोई किसान शिकायत करता है तो अधिकारियों की जिम्मेदारी बनती है इ किसान को किसी परकार की समस्या या दिक्कत ना रहे मैं स्वय पीपली मंडी में हूँ अभी लाडवा मंडी में जाओंगा फिर बबैन मंडी में भी जाओंगा किसानों को दिक्कत समस्या नहीं आनी चाहिए जो पैरामेटर्स बने हुए है 17 मौस्चराइज से नीचे या 17 म देरी मंडी में दखाई नहीं देनी चाहिए अधिकारियों को कहा है एक एक दाना वो किसान का उठान भी और उसको भड़ना भी और उसका पेमट भी मुझे अभी तक हर्याना पर्देश की जो मंडीयें हैं उसके अंदर हमारा जो पर्चेज हुआ है लग भाग पांच ला मिट्रिक टन पर्चेज किया है जिसमें से एक लाख 69 हजार हमने उठान भी किया है और बाजरे का भी एक लाख 30 हजार 384 मिट्रिक टन लाख मिट्रिक टन हमने परचेज किया है लगातार हमारा ध्यान मंडियों के उपर है मैंने कल भी जो सेलर मिल्स हैं उनसे बैठे किया था कि आपकी जो बात है जो समस्या है हमने उसको सुना है उसका समधान करने के लिए भी हमने कहा है प्रांतो अगर उसके बावजूद भी कहीं किसान को दिक्कत आती है तो हमने कहा है कि दूसरा कोई मिलर से है आप उसको देने का काम करें कि कुछ किसानों ने इस परकार की सिकैत यह की थी कि हमारा जो मुन्स रrawd pacing उसके अंदर कट लगा है किस अधिकारी ने लगा है किoter Island किसान का लगाए उसके खलाफ कारवाई के लिए मैंने कहा है विस्कार की जाए आइंदा इस परकार की सिकारत देश दुनिया की ऐसे हैं तमाम खबरों के लिए देखते रहे पंजाबकेसरी.com साथ हैं कमेंट सेक्शन में अपनी राय जरूर थे